ये प्रश्न जो है हम लोगों के पास, इसको हम लोग साधारण तरीका से सीखेंगे, साधारण तरीका से बनाएँगे, समय न लेते हुए, इत्मीनान से, प्यार से, हबड़ाते हुए नहीं, एकदम इत्मीनान से बनाएँगे। देखिए प्रश्न है, एक लिफ्ट एक बार में, एक बार में 24 बच्चे या 8 पुरुष को ले जा सकता है। एक बार में ना तो 24 बच्चे को ले जाएगा, नहीं तो 8 पुरुष को ले जाएगा, है ना, दोनों को नहीं लेके जाएगा एक साथ। नहीं तो 24 पुरुष से लेके जाएगा, नहीं तो सॉरी 24 बच्चे लेकर जाएगा, नहीं तो 8 पुरुष ही लेकर जाएगा। तो कहता है तो 18 बच्चों के साथ कितने पुरुष जा सकते हैं, यानी एक बार में लिफ्ट की कैपेसिटी है 24 ले जाने का क्षमता है, या 8 को पुरुष को ले जाने की क्षमता है। तब बताइए कि चौ अठारह को यदि बच्चे लेकर जा रहा है तो उसमें पुरुष कितने आ जाएंगे, ये प्रश्न है। और हम लोग लिखेंगे कि ये 24 बच्चों की जो संख्या है, भार है, उसके भार के बराबर ये भी है, संख्या नहीं लें भार ही लें, यानी 24 बच्चे बराबर अठारह आठ पुरुष, ठीक है। तो एक बच्चे, एक बच्चा, एक बच्चा बराबर क्या होगा, आठ बटा चौबीस पुरुष, इसे कट जाइए तो एक बच्चा बराबर एक बटा तीन पुरुष, ठीक है, इतना हो गया आपका। अब यहाँ से हमको क्या करना है कि हमको निकालना है यहाँ अठारह बच्चे के साथ कितने पुरुष आ सकते हैं, ठीक है। तो अठारह बच्चा का जब हम निकालेंगे यहाँ अठारह बच्चा, बच्चे, अठारह बच्चे बराबर एक बच्चा बराबर देख लीजिए कितना है, एक बटा तीन पुरुष, तो अठारह बच्चे बराबर कितना हो जाएगा, एक बटा तीन और गुणा में अठारह पुरुष, तो इसे कटा दिया छः के बराबर छः पुरुष, माने अठारह गो बच्चा जौन बड़े वही पर उनका अठारह गो बच्चा के बराबर कई गो पुरुष हुई हैं, छः गो पुरुष हुई हैं। कितना पुरुष हुई हैं, छः गो पुरुष हुई हैं। तो अतिरिक्त पुरुषों की संख्या इसमें हम लिख देते हैं, इसलिए अतिरिक्त, अतिरिक्त पुरुषों की संख्या बराबर, पुरुषों की संख्या बराबर आठ माइनस टू बराबर छः, ठीक है।
पुरुषों की संख्या मतलब यहाँ आठ दिया है ना तो आठ को नहीं है, ये कहा है कि चौबीस को बच्चे नहीं तो आठ को बच्चे, तो पुरुषों की संख्या कितना है हमारा? छः है। समझ में आ गया ना, यही हमारा आंसर होगा। लेकिन अब इसमें पूछा है कि कितने, ये तो छः नहीं ना, कितने पुरुष अठारह गो के साथ जा सकते हैं। तो अब बताइए अठारह बच्चा के बराबर छः गो पुरुष हुआ है, ठीक है। मेरे पास कितने पुरुष हैं? तो आठ है, तो अठारह गो बच्चों के बराबर छः गो है, तो अठारह के बच्चे के बराबर छः गो है, तो शेष आठ में से छः छः घटाइएगा तो कितना बचेगा? दो बचेगा। यानी अठारह बच्चे के साथ कितने पुरुष जा सकते हैं? तो दो पुरुष जा सकते हैं, ठीक है।